आज हम 17 मार्च 2021 के करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, प्रेस the bell icon. आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने हाल ही में किस कंट्री को पीछे छोड़ते हुए दुनिया में चौथा सबसे बड़ा विदेशी मुद्रा भंडार बन गया है? मतलब इंडिया ने अभी किस कंट्री को, ठीक है, पीछे छोड़ा है और वह चौथा सबसे बड़ा जो हमारी विदेशी मुद्रा भंडार होती है, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व का भंडार बन गया है फोर्थ नंबर का। तो इंडिया ने रशिया को पीछे छोड़ते हुए फोर्थ नंबर पर पोजीशन प्राप्त करी है। ये मैप है रशिया का, ठीक है। ऑलरेडी हम कई सारी चीज़ें इसमें डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने परसों की वीडियो अगर देखी होगी तो उसमें ये सारा रशिया जो है वह डिफाइन किया हुआ है। यहाँ पर बात की गई है कि इंडिया का जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व जो है वह सरपास कर दिया है रशिया को इंडिया ने और वर्ल्ड का फोर्थ लार्जेस्ट बन गया है। ये आप देख भी सकते हैं, ये डेटा है फोर्थ बिगेस्ट इंडिया का कितना है, फाइव एट जीरो वन पे यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। इंडिया फॉरेन करेंसी होल्डिंग जो है वह फोर पॉइंट थ्री डॉलर गिर गई है, लेकिन पाँच सौ अस्सी पॉइंट थ्री बिलियन डॉलर है। चाइना जो है वह लार्जेस्ट रिजर्व है, उसके बाद जापान, फिर स्विट्ज़रलैंड, फिर इंडिया। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने स्थानीय लोगों को निजी क्षेत्र की नौकरी में पिचहत्तर परसेंट आरक्षण को मंजूरी दी है? तो इसका सही आंसर है Jharkhand, option D. Jharkhand state ने अप्रूव कर दिया seventy five percent reservation private sector job में लोकल्स के लिए। याद रखना ये लोकल्स को, हरियाणा हरियाणा ने भी अभी रिसेंटली जो है वह लोकल्स के लिए सेवेंटी फाइव परसेंट रिजर्वेशन की बात चल रही थी, ठीक है, किया है। और झारखंड गवर्नमेंट जो है उसने भी अभी कर दिया है seventy five percent reservation private sector jobs में जो होंगे वह लोकल्स के लिए होगा, जिनकी सैलरी जो है वह तीस हज़ार रुपये तक की होगी। रिवीजन है कुछ झारखंड के बारे में, जैसे कि फर्स्ट ड्रैगन फ्लाई के फॉसिल्स जो है वो झारखंड में ही डिस्कवर किए गए थे। सरना रिलीजन जो है वो झारखंड से ही रिलेटेड है। झारखंड ने लॉन्च किया किसान फसल राहत योजना। बेटला नेशनल पार्क है यहाँ पर। दालमा नाम की एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, तो कौन सा हो गया, बेटला, एक दालमा, एक हजारीबाग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, एक उदवा लेक वर्ल्ड सेंचुरी है और एक है सिंहभूम एलिफेंट रिजर्व। याद रखना ये एलिफेंट रिजर्व है सिंहभूम। और वर्ल्ड सेंचुरी कौन सी है, उदवा, हजारीबाग और दालमा, ये दोनों वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और बेटला यहाँ पर एक नेशनल पार्क है। यहाँ के गवर्नर द्रौपदी मुर्मू और सीएम यहाँ के हेमंत सोरेन है। झारखंड की अगर मैप में लोकेशन भी देख लेते हैं, झारखंड ये आप देख सकते हैं, वेस्ट बंगाल, बिहार, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा, लगभग ये पांच स्टेट है, एक दो, ठीक है, पांच स्टेट के साथ यह अपना बॉर्डर शेयर करता है। झारखंड की कैपिटल जो है वो रांची है, ठीक है, कोई भी कोस्ट टच नहीं होता, ये बात याद रखना, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, उपयोगकर्ताओं के लिए भीम यूपीआई ऐप पर National Payment Corporation of India द्वारा शुरू की गई नई शिकायत निवारण सुविधा का नाम क्या है? अभी जो हम यूपीआई यूज़ करते हैं, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, उस पर एक नई सुविधा सुविधा जो है वह प्रोवाइड की जा रही है, एक नई फैसिलिटी जो कि जो भी शिकायतें होंगी उसका रिड्रेसेबल, उनको सॉल्यूशन का एक फीचर दिया गया है। तो उसका नाम क्या है? उसका सही नाम है यूपीआई हेल्प, ऑप्शन ए। ठीक है, एनपीसीआई का मतलब होता है National Payment Corporation of India, जिसने लॉन्च किया है यूपीआई हेल्प, जो कि जो भी शिकायतें होंगी उसके सॉल्यूशन के लिए एक ऐप भीम ऐप पर जो है वह एक फैसिलिटी प्रोवाइड की है। National Payment Corporation of India एक अम्ब्रेला एंटिटी है डिजिटल पेमेंट की इंडिया में, जिसने लॉन्च की थी एक एप्लीकेशन अभी हाल ही में नई, जिसका नाम है यूपीआई हेल्प, और ये किस पर की गई है? जो भीम यूपीआई है उस पर। भीम यूपीआई जो है वह एक ग्रीवेंस रिड्रेसेबल मैकेनिज्म, ठीक है, जो भीम की एप्लीकेशन को जो यूज़ करते हैं यूजर्स, उनको अगर कोई शिकायत होती है तो वो रजिस्टर कर सकते हैं। मतलब इस तरह से यूपीआई हेल्प नाम का एक प्लेटफॉर्म तैयार किया गया है भीम यूपीआई पर। अभी हाल ही में जो इनिशियली इसके अंदर यूपीआई हेल्प जो है वह लाइव होगा भीम ऐप पर, और कौन कौन से कस्टमर के लिए, या स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के जो भी कस्टमर होंगे, एक्सिस बैंक, एचडीएफसी बैंक और आईसीआईसीआई बैंक्स, इन बैंक के जो कस्टमर्स होंगे उनके लिए यह रिड्रेसेबल मैकेनिज्म जो है वह अभी लाइव किया गया है स्टार्टिंग में, बाद में से कनेक्ट कर दिया जाएगा और भी बैंकों के कस्टमर्स के लिए। यूपीआई हेल्प करेगा कौन यूजर्स को, ठीक है, ताकि वह अपने पेंडिंग जो ट्रांजैक्शन होंगे उनके स्टेटस को जान सके, चेक कर सके, ठीक है, अपनी कंप्लेन रजिस्टर कर सकता है, ट्रांजैक्शन जो प्रोसेस्ड नहीं हो पाए उसके खिलाफ कंप्लेंट्स डाल सकता है, मनी जो बेनिफिशियरी के पास नहीं पहुंची है, कई बार हम ट्रांजैक्शन कर देते हैं लेकिन बेनिफिशियरी के पास पैसा नहीं पहुंचता, ठीक है, कंप्लेन कर सकता है मर्चेंट ट्रांजैक्शन के अगेंस्ट भी। National Payment Corporation of India ये जो कंपनी है ये फाउंड हुई थी 2008 में। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा कंट्री भारत का दूसरा सबसे बड़ा तेल आपूर्तिकर्ता बन गया है? तो इसका सही आंसर है यूनाइटेड स्टेट्स, ऑप्शन बी। ठीक है, तो यहाँ पर जो है वह सेकंड की बात की जा रही है, सेकंड लार्जेस्ट ऑयल सप्लायर कौन है इंडिया में, वो है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। अगर हम बात करें फर्स्ट तो इराक जो है वो टॉप ऑयल सेलर है इंडिया के लिए, और सेकंड नंबर पर यूनाइटेड स्टेट्स। पहले सऊदी अरेबिया होता था, यूनाइटेड स्टेट्स ने ओवरटुक कर लिया है, ठीक है, और सेकंड जो है वह बिगेस्ट ऑयल सप्लायर बन गया, सेकंड बिगेस्ट ऑयल सप्लायर बन गया इंडिया के लिए। यहाँ पर हम मैप देखेंगे, ठीक है, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका जो कि नॉर्थ अमेरिका के कॉन्टिनेंट में आता है, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे जो आज कुछ डिस्कस करेंगे मैप में प्रमुख नदियाँ, वो भी नॉर्थ अमेरिका की, ठीक है।
यहाँ पे आप देख सकते हैं कई सारी रिवर्स का ये मैप है, ठीक है। जैसे कि हम स्टार्ट करते हैं पहले यूकॉन नदी से, ठीक है। यहाँ पर आप देख रहे होंगे ये है यूकॉन नदी। यूकॉन नदी का जो सोर्स है वो मैकेंजी माउंटेन्स है, ठीक है। और ये जो है वह बैरिंग सी, ये बैरिंग सी है यहाँ पर, ठीक है, बैरिंग सी में, ठीक है, और नॉर्टन साउंड में जाके जो गिर जाती है। ये कनाडा की एक ऐसी नदी है, ठीक है, जो यूएसए में भी फ्लो होती है, ठीक है। सेकंड की बात करेंगे मैकेंजी रिवर, ये आप देख रहे होंगे ये मैकेंजी है, ये वाली, ठीक है, मैकेंजी रिवर। इसका सोर्स जो है वह रॉकी माउंटेन और ग्रेट स्लेव लेक्स, लेक जो है ना, ग्रेट स्लेव लेक, ठीक है, वो इसका सोर्स है, ठीक है। और ये भी कहाँ, ये मैकेंजी बे जो ब्यूफोर्ट सी है, जो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, ये ब्यूफोर्ट सी, ठीक है, यहाँ पे जाके गिर जाती है मैकेंजी। और यूकॉन कहाँ पे गिरती है, यूकॉन बैरिंग सी में गिरती है। हमने दो की रिवर की बात करी। सेकंड हम बात करेंगे चर्चिल रिवर, ये आप देख रहे होंगे ये चर्चिल रिवर है जो कि रॉकी माउंटेन जो है, ठीक है, वहाँ से निकलती है। और हडसन वे, यहाँ पे आपको हडसन वे दिख रहा होगा, ठीक है, हडसन वे में जाके गिर जाती है। नेक्स्ट की बात करेंगे हम नेल्सन रिवर की, ठीक है, जो नेल्सन रिवर जो है वह हडसन वे में इसी में गिरती है, ठीक है। ये भी रिवर कौन सी है, नेल्सन रिवर भी कहाँ गिरती है, हडसन वे में ही गिरती है। अब नेक्स्ट हम बात करेंगे, यहाँ पर हमने ये देख ली, चार हमने रिवर देख ली। अब हम सेंट लॉरेंस की बात करेंगे। सेंट लॉरेंस आपको यहाँ दिखेगी, ठीक है, ये सेंट लॉरेंस है जो कि ओंटारियो लेक जो है वहाँ से निकलती है। एक दिन हम सारा लेक भी डिस्कस करेंगे, बट आज नहीं, ठीक है, आज हम रिवर कर रहे हैं। सेंट लॉरेंस जो है वो जो है ओंटारियो जो एक लेक है वहाँ से निकलती है। और ये यहाँ पे आप देख रहे होंगे गल्फ ऑफ लॉरेंस, ठीक है, ये गल्फ ऑफ सेंट लॉरेंस, इसमें जाके गिर जाती है सेंट लॉरेंस। सेकंड जो है, अब नेक्स्ट जो है वो है हडसन रिवर। हडसन रिवर के बारे में आप यहाँ देख सकते हैं, ये जो पूरी है ये हडसन रिवर की ही वो है, ठीक है, पूरा फ्लो है जिसका बेसिन बन रहा है हडसन रिवर, जो कि चैम्पलेन जो लेक है वहाँ से निकलती है। और ये जो लॉन्ग आइलैंड है, यहाँ पे आप देख रहे होंगे ये लॉन्ग आइलैंड, ठीक है, लॉन्ग आइलैंड के समीप यहाँ पर अटलांटिक ओशियन में, ये अटलांटिक ओशियन है, यहाँ पे गिर जाती है, ठीक है, लॉन्ग आइलैंड के पास अटलांटिक ओशियन में गिरती है ये हडसन रिवर। नेक्स्ट हम बात करेंगे मिसिसिपी रिवर के बारे में, ठीक है। मिसिसिपी रिवर आप यहाँ पे देख सकते हो, ये मिसिसिपी रिवर है, ठीक है, जो कि जो हाईलैंड्स हैं, सुपीरियर हाईलैंड जो है, ठीक है, वहाँ से निकलती है। और ये गल्फ ऑफ मैक्सिको, यहाँ पे आपको गल्फ ऑफ मैक्सिको दिख रहा होगा, यहाँ पर गिर जाती है। एक और रिवर है यहाँ पर मिसिसिपी के पास ही आपको मिसौरी रिवर भी दिखेगी। ये मिसौरी रिवर, मिसौरी रिवर जो है ना वो मिसिसिपी से ही मिल जाती है, ये जो प्लेस है यहाँ पे, ठीक है। और इस प्लेस का नाम जो है वो है सेंट लुइस के समीप जो है ये मिल जाती है, मिसौरी रिवर मिसिसिपी रिवर से मिल जाती है।
ठीक है, नेक्स्ट हम यहाँ पे एक और रिवर है, यहाँ पे रियो ग्रांडे, ठीक है, ये ये जो रिवर है वो भी रॉकी माउंटेन से गिरती है, रॉकी माउंटेन से सॉरी निकलती है। यहाँ पे आप रॉकी माउंटेन एक बार देख लीजिए, ये पूरी जो रेंज है ये रॉकी माउंटेन की है, ठीक है। यहाँ पे हमने रॉकी माउंटेन, तो ये भी जो है रियो ग्रांडे जो है वह रॉकी माउंटेन से निकलती है। आप देख लीजिए कनाडा में है, यूएसए में, ये पूरी जो रेंज है ये रॉकी माउंटेन की है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं कौन सी रिवर की बात कर रहे हैं अब हम, रियो ग्रांडे। ये कहाँ से निकलती है, मैंने आपको बताया रॉकी माउंटेन से निकलती है और गल्फ ऑफ मैक्सिको में गिर जाती है यहाँ से, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे कोलोराडो रिवर, ठीक है। जो कोलोराडो रिवर है वो आपको यहाँ दिखेगी, कोलोराडो रिवर, ठीक है। ये ये भी रॉकी माउंटेन्स, क्योंकि यहाँ पे जो रेंज है वो रॉकी माउंटेन से ही है, ठीक है। तो रॉकी माउंटेन से निकलती है, माउंट वहाँ पे रॉकी माउंटेन रेंज पे एक माउंट एल्बर्ट है, ठीक है, वहाँ के जो एरिया है वहाँ से निकलती है कोलोराडो रिवर। और ये जो कोलोराडो रिवर जो है वो गल्फ ऑफ कैलिफोर्निया, ठीक है, यहाँ पर गल्फ ऑफ कैलिफोर्निया में गिर जाती है। उसके बाद हम बात करेंगे ये कोलंबिया रिवर की। नेक्स्ट जो है वो कोलंबिया रिवर की है। तो कोलंबिया रिवर जो है वो भी कहाँ से निकलती है, वो भी रॉकी माउंटेन से निकलती है। ये आप पूरी देख लीजिए कोलंबिया रिवर, ठीक है। ये कहाँ से निकलती है, ये भी रॉकी माउंटेन से निकलती है। और जो पोर्टलैंड के पास जो है, ठीक है, ये पूरा पैसिफिक ओशियन वाला एरिया है, वहाँ पे गिर जाती है। पोर्टलैंड के पास पैसिफिक ओशियन में गिर जाती है। कौन सी रिवर की बात करिए मैंने यहाँ पे आपके साथ, कोलंबिया रिवर की। नेक्स्ट आती है हमारी फ्रेजर रिवर। फ्रेजर रिवर जो है वो भी कहाँ से निकलती है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा, ये रहा फ्रेजर रिवर, ठीक है। ये भी कहाँ से निकलेगी, रॉकी माउंटेन का रेंज है यहाँ पर, ठीक है। वैनकूवर के, ये पैसिफिक ओशियन में जाके ये गिर जाती है, ठीक है। एक है सैक्रामेंटो रिवर है और एक है संगजाक्यून रिवर, ठीक है। ये इतना नहीं है, ये पैसिफिक ओशियन में गिर जाती है ये रिवर। ये हमने कुछ इंपॉर्टेंट रिवर्स जो थी ना पूरी नॉर्थ अमेरिका की, ठीक है, वो हमने देख ली है आज। और यहाँ पर आपको देख सकते हैं, ठीक है, ये ऊपर कनाडा है, ये यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है, ठीक है। यहाँ पर कुछ पैरेलल लाइंस हैं, एक बार मैं आपको वो भी बता देती हूँ, ठीक है, कौन कौन सी पैरेलल लाइंस है। जैसे कि एक है फोर्टी नाइन्थ, ठीक है, पैरेलल लाइंस है जो कि कनाडा और यूएसए को सेपरेट करती है, दो भागों में बांटती है, ठीक है। और 100 डिग्री का एक पश्चिमी देशांतर रेखा है जो कि नॉर्थ अमेरिका को दो भागों में बांटता है। एक 141 डिग्री का पश्चिमी देशांतर है जो कि अलास्का और कनाडा के मध्य सीमा बनाता है, ठीक है। ये हमने कुछ इन्फॉर्मेशन देखी आज यूएसए के बारे में। आइए स्टार्ट करते हैं करंट अफेयर का नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भनोआ जो मनोरंजन का एक पारंपरिक रूप है यह समाचारों में है, यह किस राज्य में प्रचलित है? तो ये कहाँ पर प्रचलित है? ये असम में प्रचलित है। ये एक एंटरटेनमेंट ट्रेडिशनल फॉर्म है एंटरटेनमेंट का, जिसका नाम है भावना, ठीक है, ये आप देख सकते हैं, ठीक है। तो अभी ये न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि इलेक्शन कैंपेन्स चल रहे हैं, ठीक है, असम में। तो कांग्रेस जो है वह असम के अंदर जो है वह, ठीक है, उन्होंने रिवील किया एक वीडियो जो कि ट्रेडिशनल, जिसमें भावना जो है एंटरटेनमेंट परफॉर्म किया जा रहा है, ठीक है, और जिसमें जो एक तरह से एक्ट इस तरह का दिखाया गया है कि जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट और national register of citizens NRC और सी डबल ए के जो डेंजर्स थे, खतरे जो हैं, उसको परफॉर्म किया गया है भनौ के द्वारा, ठीक है। और मतलब ये बोला गया है कांग्रेस के द्वारा कि मतलब इस चीज़ पर जोर दिया गया है कि स्टेट की जो हेरिटेज है उसको प्रिजर्व करने के लिए मतलब ये ज़रूरी है कि कांग्रेस जो है वह सी डबल ए और एन आर सी के डेंजर्स के बारे में लोगों को इन्फॉर्म कर रही है इस ट्रेडिशनल एंटरटेनमेंट आर्ट के थ्रू। आइए हम जानते हैं हमारे लिए इंपॉर्टेंट होती है ये आर्ट, ठीक है। भनोवा जो कि एक ट्रेडिशनल फॉर्म है एंटरटेनमेंट की, ठीक है, इसके द्वारा एक रिलीजियस मैसेज जो है वह दिया जाता है। असम के अंदर ये काफ़ी ज़्यादा प्रेवलेंट है, काफ़ी ज़्यादा फेमस है, ठीक है। ये शंकर देव के द्वारा इसको क्रिएट किया गया था सिक्सटीन्थ सेंचुरी में, ठीक है। ये जो प्ले होता है भनोवा वह मतलब जाना जाता है अंकिया नाट, और इसकी जो स्टेजिंग होती है उसे भनोवा के द्वारा भनोवा कहते हैं। भनोवा जो है वह लिखा जाता है असमीज में, ब्रजवली में, मतलब ब्रजवली और असमीज लैंग्वेज में यह लिखा जाता है। कुछ रिवीजन है असम के बारे में, जैसे कि लॉन्गेस्ट रिवर रोपवे स्टार्ट किया गया है, जरंगा पौतर एक हिस्टोरिकल प्लेस है, गाय का एक शेल्टर बनाया गया है जहाँ पर गाय रह सकती है, उनके लिए हॉस्पिटल है, चार चौपौड़ी जो है वो यही रहते हैं, लक्षित दिवस सेलिब्रेट किया गया है लक्षित बौर फोरम के नाम पर, ठीक है। कृतज्ञता नाम का एक पोर्टल लॉन्च किया गया है ताकि जो पेंशन जो होती है, ठीक है, उसके बारे में सारी ट्रैकिंग सिस्टम रखा जा सके। विजिटर असम नाम की ऐप स्टार्ट करी है। Multi modal logistic park setup किया जा रहा है। स्टेट के एप्लीकेशन फॉर्म के अंदर ट्रांसजेंडर नाम का एक जेंडर ऑप्शन इंक्लूड किया गया है। असम ने अडॉप्ट कर लिया है बोडो को अपनी ऑफिशियल लैंग्वेज के रूप में। असम का जो लीची है, तेजपुर लीची, उसे ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग प्राप्त हो गया है। यहाँ पे जो नेशनल पार्क है वह काजीरंगा, मानस, डिब्रू, नामेरी, औरंग और एक रामसर साइट भी है जिसका नाम है डीप और व्हील, ठीक है। व्हील का मतलब होता है वेटलैंड। असम की लोकेशन मैप में आप यहाँ देख सकते हैं, कैपिटल इसकी दिसपुर है। जितने भी नॉर्थ ईस्ट के जो स्टेट्स हैं जैसे कि अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम को छोड़ के, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, ये याद रखना, पहले नागालैंड फिर मणिपुर फिर मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय, ठीक है। और यहाँ पे ये इन सब के साथ अपना बॉर्डर शेयर करता है। एक स्टेट भी है वेस्ट बंगाल, ठीक है, यहाँ पे वेस्ट बंगाल भी देख सकते हैं, उसके साथ भी अपना बॉर्डर शेयर करता है असम।
ठीक है, और बांग्लादेश के साथ और भूटान के साथ और अपना बॉर्डर शेयर करता है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में चैमनचेरी कुन्हीरामन नायर का निधन हो गया, वह कौन थे? तो ये जो ये इंडियन कथकली एक्टर थे। ऑप्शन ए जो है वो राइट आंसर है। ये आप देख सकते हैं कथकली डांसर चैमनचारी, ठीक है, कुन्हीरामन नैयर, ठीक है, कौन थे? इंडियन कथकली एक्टर। अगला क्वेश्चन है, सिप्री के अनुसार कौन सी कंट्री सऊदी अरब के बाद दूसरा सबसे बड़ा हथियार आयातक है? यहाँ पर बात की जा रही है कि कौन सी कंट्री जो है सऊदी अरब के बाद जो है वो सबसे ज़्यादा जो है जितने भी आर्म्स होते हैं उनको इंपोर्ट करती है। तो इसका सही आंसर है इंडिया, ऑप्शन डी। ठीक है, आर्म्स इंपोर्ट जो है वह अभी कुछ इन्फॉर्मेशन निकली है, ठीक है, डिक्रीज हो गया है, लेकिन इंडिया जो है वह सेकंड लार्जेस्ट आर्म इंपोर्टर है, सऊदी अरेबिया फर्स्ट है। सिप्री के द्वारा ये इन्फॉर्मेशन दी गई है। सिप्री जो है वह एक Swedish think tank Stockholm International Peace Research Institute है, जो कि स्टैब्लिश हुआ था 1966 में। यह एक इंडिपेंडेंट इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट है जो कि डेडिकेट किया गया है रिसर्च करना कन्फ्लिक्ट आर्मामेंट, आर्म्स कंट्रोल और डिसआर्मामेंट में। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में बारालाचा ला समाचारों में है, यह निम्न में से किस पर्वत श्रृंखला का एक उच्च पर्वतीय दर्रा है? यहाँ ठीक है, तो हाल ही में बारालाचा समाचारों में है, यह निम्न में से किस पर्वत श्रृंखला का एक उच्च पर्वतीय दर्रा है? तो ये जो है यह जास्कर जो माउंटेन रेंज है, ठीक है, उसका एक हाई माउंटेन पास है बारालाचा, ठीक है, बारालाचा ला। और अभी ये न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि पहली बार बीआरओ जिसे बोला जाता है बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, उसने स्टार्ट कर दिया है कि वह रीओपन कर रही है ये जो पूरा पास जो है हिमाचल प्रदेश में बारालाचा ला को, ठीक है, जो इसका शेड्यूल था ओपन करने का उससे पहले इसे ओपन कर दिया जा रहा है। ये जो बारालाचा पास जो है वो कनेक्टिविटी प्रोवाइड करेगा हिमाचल प्रदेश और लेह को, ठीक है, मतलब लद्दाख को, ठीक है। तो हिमाचल प्रदेश में जो लाहौल स्पीति जो है, ठीक है, तो लाहौल जो डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है, लाहौल डिस्ट्रिक्ट को कनेक्ट करेगा लद्दाख के लेह डिस्ट्रिक्ट से, यह कनेक्ट करेगा। और ये जो पूरा पास जो है वह सिचुएटेड है लेह मनाली हाईवे पर। ये जो पास है वो एक वाटर डिवाइड का भी काम करता है भागा और यमुना रिवर के बीच में। हम जानते हैं कि जो भागा रिवर जो है ना, यहाँ पे आप देख रहे होंगे, ठीक है, ये जो भागा रिवर है वह चेनाब रिवर की जो है वह एक ट्रिब्यूटरी है, जो कि जो सरयू ताल लेक जो है, सूर्या ताल लेक, सॉरी सूर्या जो ताल लेक है वहाँ से ओरिजिनेट होती है, ठीक है। और ये जो सूर्य ताल लेक जो है वह मनाली के पास ही जो है, मनाली के पास ही यह लेक है, सूर्य ताल लेक। अगला क्वेश्चन है, भारत में किस दिन को राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस के रूप में मनाया जाता है? नेशनल वैक्सीनेशन डे जो है वह 16 मार्च को सेलिब्रेट किया जाता है, ऑप्शन सी।
नेशनल वैक्सीनेशन डे 16 मार्च को सेलिब्रेट किया जाता है, इसे नेशनल इम्यूनाइजेशन डे भी कहते हैं, ठीक है। और ये कन्वे करता है कि जो वैक्सीनेशन की जो महत्वपूर्णता है वह बताई जाती है पूरे नेशन को इस पर। ये जो डे है वो पहली बार 1955 में ऑब्जर्व किया गया था, ठीक है। इंडिया स्टार्ट, क्योंकि नाइनटीन नाइनटीन फाइव, उन्नीस सौ पचानवे में इंडिया ने स्टार्ट किया था पल्स पोलियो प्रोग्राम, ठीक है। पल्स पोलियो प्रोग्राम कब स्टार्ट किया गया था? उन्नीस सौ पचानवे में, जब फर्स्ट डोज जो है, ठीक है, ओरियोल ओरल पोलियो वैक्सीन की दी गई थी पल्स पोलियो प्रोग्राम के तहत उन्नीस सौ पचानवे में। तब से ही यह जो डे है नेशनल इम्यूनाइजेशन डे जो है वह ऑब्जर्व किया जा रहा है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन WHO के अकॉर्डिंग इम्यूनाइजेशन एक प्रोसेस होती है जिसके द्वारा इंडिविजुअल के जो इम्यून सिस्टम है उसे मजबूत किया जाता है और वह फॉरेन आर्म कॉजिंग एजेंट्स जो होते हैं उनके अगेंस्ट काम करता है यह वैक्सीनेशन का प्रोसेस। वैक्सीनेशन एक मोस्ट इफेक्टिव मेथड है जो कि प्रिवेंट करता है हाईली इन्फेक्टियस डिसीज, ठीक है। Extensive immunity due to the vaccination is mostly responsible for the world wide, ताकि जो बीमारियां होती हैं जैसे कि जो इरेडिकेशन ख़त्म करता है स्मॉल पॉक्स को, ठीक है, कुछ डिसीज जैसे कि पोलियो, मीजल्स, टिटनस, ठीक है, इनको रोकने में मदद करता है और इनके खिलाफ जो है इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग करता है। अगला क्वेश्चन है, ग्रैमी अवार्ड्स 2021 में album of the year award किसने जीता है? तो album of the year award जीता है फॉकलर, ऑप्शन डी। ये पूरी लिस्ट है, एक बार आप देख लीजिए। एल्बम ऑफ द ईयर जो है वह फॉकलेयर जो कि बाय टेलर स्विफ्ट के द्वारा ये, ठीक है। रिकॉर्ड ऑफ द ईयर जो है वो एवरीथिंग आई वांटेड और बेस्ट न्यू आर्टिस्ट हैं मेगन थी स्टॉलिन। कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था किस संगठन ने प्रतीकात्मक रूप से पूरे ब्लॉक को L G B T I Q स्वतंत्रता क्षेत्र घोषित कर दिया है? तो ये किसने कर दिया? यूरोपियन यूनियन ने पूरा जो एंटायर ब्लॉक था L G B T I Q का वो फ्रीडम जोन जो है वो डिक्लेयर कर दिया है। यहाँ पर आपसे पूछा गया था कि जो BRICS contact group on economics and trade issue के पहली मीटिंग किसने की है? इंडिया ने की है। याद रखना ब्रिक्स का यहाँ पर कॉन्टैक्ट ग्रुप की बात हो रही है और ये जो कॉन्टैक्ट ग्रुप है वो किस पे? इकोनॉमिक्स एंड ट्रेड इश्यूज पर, जो प्रॉब्लम्स होती हैं इकोनॉमिक और ट्रेड से रिलेटेड उसके ऊपर एक ब्रिक्स कॉन्टैक्ट ग्रुप जो है उसकी मीटिंग की गई है, ठीक है। तो यह इसकी फर्स्ट मीटिंग थी, इसलिए यह इंपॉर्टेंट हो जाती है। सांगवे बाल्केनो, जो सांगवे बाल्केनो जो है वह कहाँ पर है? ये बाल्केनो वॉल्केनो, ठीक है, तो कहाँ पर है? ये इक्वाडोर में है। नेक्स्ट जो है वो जापान जो है वो ऑस्ट्रेलिया के साथ पार्टनरशिप कर रहा है कि वह भूरे कोयले से हाइड्रोजन को प्रोड्यूस करेंगे। असोला भाटी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो दिल्ली में ही स्थित है। आप सभी के लिए क्वेश्चन है कि किस कंट्री में डब्ल्यू एच ओ ने पारंपरिक चिकित्सा के लिए एक वैश्विक केंद्र स्थापित करने की घोषणा की है? In which country World Health Organization has announced to set up a global centre traditional medicine के लिए? यहाँ पर आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि लद्दाख ने डिसाइड किया कि वो स्टार्ट करेगी planting sea buckthorn in cold desert area. ठीक है, मैंने आपको आपको बताया था येलो कलर की एक बेरीज होती हैं, श्रब्स होते हैं ये, ठीक है, छोटे छोटे पेड़ होते हैं, ठीक है, कोल्ड डेजर्ट एरिया में सी बक थॉर्न बोलते हैं, येलो बेरी बोलते हैं, ठीक है, इनको प्लांट क्या लद्दाख में किया जा रहा है। अगला क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश इनॉग्रेट करेगा स्वर्णिम इंटरनेशनल शिवरात्रि फेयर, ठीक है, इनॉग्रेट किया हो गया ये, ठीक है। कॉमरोस आइलैंड जो है वो इंडियन ओशियन में लोकेटेड है। नेक्स्ट यहाँ पे पूछा गया आपसे कि वर्ल्ड कंज्यूमर राइट्स डे की थीम क्या है, टैकलिंग प्लास्टिक पॉल्यूशन। आप इनके आंसर्स जो है वो कमेंट बॉक्स में ट्रू एंड फॉल्स की फॉर्म में दीजिए। Thank you so much.